तो गई जो चारों तरफ जो स्क्रीन पर आप देख सकते हो कि इसमें क्या है कि 54 जो आपके एप्स है जो चाइनीज एप्स है उसमें फ्रीफायर भी सामल है लेकन आप सोच रहे होंगे कि यह फ्रीफायर तो चैनीज एप नहीं है यह तो सिंगापोर जिसका पेरेंटियल है उसकी सिंगापोर सभी जानते है ठीक है तो लेकिन इसमें यहीर को सामल कियों कर दिहstory जिसमें ऐसा है कि जो चैना है चायना का 25 percent data free फैर में था ठीक है जिसके कारण जो 25 परसेंट डेटा के होते हुए वह चाइना का एब बन जाता है ठीक एना उसमें चाइना की भी एक बागीदारी होती है जिसकारण से कवर्वर्मेंट को यह कदम उठाना पड़ा क्योंकि यह हमारे लिए फ्यूचर में जा के हमारे लिए यह थोड़ा आम फोलो सकता था इसी लिए गवर्मेंट ने यह कदम उठाया ठीक है तो गईस दूसरी तरफ एक अच्छी ख़बर यह भी निकल के आ रही कि जो हमारा फ्री फैर है वो फ्री फैर तो बैन हो चुका है ठीक है ना वो लियर नियुचे अंडर पट्सेंट से लेकिन जो फ्री फैर मैक्स वह अभी प्लेश्टोर में बाकी है वह प्लेश्टोर में बाकी है और वह पैन नहीं हो रहा है ठीक है ना उसका कोई भी चांस नहीं है बैन होने का ठीक है उसका उसका कारण यह है कि जो हमारा चाइनीज है बैन हो रहे है ठीक है ना सीरी से बा फ्रीफयर में किसका चैना का डेटा जा रहा था लेकिन जोक्त मैक्स एक्टरह से-टौरी गरीन ने अपनी तरफ से तो ओ이 फर्फेट किया है तो वो कहीं पे भी नहीं जा रहा ठीए तिक नहीं न brag मेंस्में कोई तो इसलिए मैक्स को डाउनलोड कर लिए और मज़े लिए ठीक है ना अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूजफल लगी हो और ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो प्लाइट कर देना और यहीं चाहते है एक यूटू